नमस्कार, आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आज का ये वीडियो सभी आंगनबाड़ी सेविका इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, जिसमें कि आपको बताने वाला हूँ कि स्वास्थ्य विभाग की ओर से poshan tracker ऐप की जांच करने के लिए आपके आंगनबाड़ी केंद्र पर एक टीम को भेजा जा सकता है। आप लोग इस वीडियो में बने रहिए, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि आज मैं आप सभी को बताऊंगा कि ये जो बच्चे आप लोग देख रहे हैं, इन बच्चों का जो ग्रोथ मॉनिटरिंग आप लोग कर रहे हैं, ग्रोथ मॉनिटरिंग करते समय अगर इनका जो हाइट वेट एक्चुअल है वो अगर आप लोगों ने सही सही डाला है तो आपको इसमें चिंता करने की कोई बात नहीं है। अगर आपने उन बच्चों का हाइट और वेट गलत एंट्री कर दिया है तो उनका आपको सुधार कर लेना है। जैसे कि जो स्वास्थ्य विभाग की टीम पहुंचेगी वो किन बच्चों पर ज़्यादा करके फोकस रखेंगे, जैसे कि कोई बच्चा गंभीर अति कुपोषित है या फिर ओवरवेट है या फिर अंडरवेट है, तो इस प्रकार के जो बच्चे हैं उन पे ज़्यादातर इनका फोकस रहेगा। और जैसे कि आपको मालूम है कि पोषण पुनर्वास केंद्र की स्थापना की जा रही है, इसलिए इन बच्चों पर ज़्यादा करके फोकस रहेगा और इन बच्चों को चिन्हित करके पोषण पुनर्वास केंद्र भेजने की भी व्यवस्था की जाएगी। तो चलिए किस प्रकार से आपको चेक करना है, जैसे कि किसी बच्चे की कैटेगरी को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ से आप लोग इस बच्चे का जो हेल्थ स्टेटस है यहाँ से आपको देखने को मिलेगा कि ये बच्चे का जो हेल्थ स्टेटस है वो किस कैटेगरी में दिखा रहा है। जैसे कि यहाँ पे जो बच्चे हैं, यहाँ पे एरो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस बच्चे का स्टेटस देखने को मिलेगा कि ये जो बच्चा है उसका हाइट और वेट सही है, जितना होना चाहिए उतना है, इसलिए इनका कलर ग्रीन कलर में दिखा रहा है, यानी ये बच्चा नॉर्मल है। इसी प्रकार से और भी बच्चे हैं, जैसे कि यहाँ पे छः माह से लेकर तीन साल के वाले बच्चे, तो इसमें आपको अलग-अलग कलर देखने को मिलेगा, जैसे कि ग्रीन कलर, येलो कलर और रेड कलर। और जो आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं उनके मोबाइल में कहीं-कहीं पे ब्लू कलर और ब्राउन कलर भी देखने को मिल जाएंगे। और जिन सेविका के poshan tracker ऐप में ब्लू कलर और जो ब्राउन कलर के ऑप्शन दिखा रहे हैं, यानी ब्लू कलर का मतलब हो गया कि वो बच्चा हाइट के अनुसार उस बच्चे का जो वज़न है वो ज़्यादा है, यानी कि ओबीज के कैटेगरी में आता है, यानी कि वो बच्चा ज़्यादा मोटा है, इसलिए उसका कलर ब्लू कलर में दिखा रहा है।
और जैसे कि आप लोग कैटेगरी चेक करना चाहते हैं कि बच्चा किस कैटेगरी में है, तो यहाँ पे एरो पे क्लिक करके और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये जो बच्चा है वो मॉडरेट एक्यूट मेल न्यूट्रिशन, यानी ये बच्चा मध्यम अल्प कुपोषित के रूप में इसको जानेंगे। और इसका जो हाइट है और जो वेट है उसको भी आप लोग देखेंगे कि ये बच्चा जितना हाइट और वेट होना चाहिए वो है कि नहीं। अगर इनका हाइट और वेट हमने वज़न करके डाला है तो आपको इसमें ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है। ऐसे बच्चों को पहचान करके उनको पोषण पुनर्वास केंद्र में भेजा जाएगा। अगर आपने उनका हाइट और वेट गलत कर दिया है, यानी कि गलत एंट्री कर दिया है, तो यहाँ से जो थ्री डॉट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस पे जाके यहाँ विकास की ग्रोथ मॉनिटरिंग का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से उस बच्चे का जो एक्चुअल हाइट है अगर गलत कर दिए हैं तो एक्चुअल हाइट यहाँ पे हाइट सेंटीमीटर में डालना है और वज़न किलोग्राम में डालना है। तो इस प्रकार से डाल के आप लोग यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जो भी कलर आएगा उससे कोई मतलब नहीं है, आपको उनका बस एक्चुअल हाइट डालना है। उसके बाद यहाँ पे जो ग्रीन कलर का ऑप्शन देख रहे हैं, यानी ग्रीन कलर का मतलब हुआ कि जो बच्चा है ये नॉर्मल कैटेगरी है। और इसी प्रकार से यहाँ पे आप लोग देखेंगे ये जो रेड कलर का ऑप्शन आप लोग देखेंगे तो ये जो बच्चा आप लोग देख रहे हैं, यानी कि इस बच्चे का स्टेटस आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे ये दिखा रहा है सेवियर एक्यूट मेल न्यूट्रिशन, यानी ये बच्चा सेम की कैटेगरी में है, ये बच्चा अति गंभीर कुपोषित है। तो इसी प्रकार के जो बच्चे हैं उनको पहचान की जाएगी। तो इसी प्रकार से आपके poshan tracker ऐप में जितने भी बच्चे हैं उनका हाइट और वेट चेक कर लेना है। और जिन सेविकाओं ने अभी तक ग्रोथ मॉनिटरिंग का कार्य पूरा नहीं किया है तो वो सेविकाएं भी जल्द से जल्द ग्रोथ मॉनिटरिंग का कार्य पूरा कर लें। तो आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ये वीडियो सभी अन्य सेविकाओं के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इस जानकारी के बारे में पता चल सके। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।